सुप्रभात बहनों, आज आपको व्याकरण में संज्ञा, सर्वनाम, लिंग, वचन आदि के बारे में बताऊँगी। आप जहाँ पर आपका कल का काम पूरा हो गया उसके नीचे दो तीन लाइन छोड़ के संज्ञा हेडिंग डालेंगी। सबसे पहले संज्ञा हेडिंग डाल के नीचे लाइन से लिखेंगी संज्ञा की परिभाषा। उसमें डैश करके लिखेंगी किसी प्राणी कौमा स्थान कौमा वस्तु कौमा अवस्था कौमा भाव या गुण का नाम बताने वाले शब्दों को संज्ञा कहते हैं। जैसे राम, कृष्ण, लखनऊ, पुस्तक, प्रेम, दया आदि। अब नीचे लाइन से लिखेंगी संज्ञा के भेद। डैश करके लिखेंगी संज्ञा के तीन भेद हैं। नंबर एक जातिवाचक संज्ञा। नंबर एक जाति सॉरी नंबर एक व्यक्तिवाचक संज्ञा। नंबर एक व्यक्तिवाचक संज्ञा। उसमें डैश करके लिखेंगी वे संज्ञा शब्द जिससे किसी विशेष व्यक्ति कौमा स्थान कौमा जाति कौमा वस्तु कौमा का बोध हो व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे राम कौमा गांधी कौमा दिल्ली आदि। राम या गांधी शब्द किसी विशेष व्यक्ति के ही नाम है, इसको लिखने की आवश्यकता नहीं, आप जैसे लिखेंगी राम, गांधी, दिल्ली आदि। अब नंबर दो लिखेंगी जातिवाचक संज्ञा। उसमें डैश करके लिखेंगी वे संज्ञा शब्द जिनसे एक ही प्रकार या वर्ग की सभी वस्तुओं का बोध हो जातिवाचक संज्ञा कहलाते हैं। जैसे हाथी, मनुष्य, कुत्ता, बालक, घोड़ा आदि। ये सब एक ही प्रकार या वर्ग में आते हैं। अब फिर नीचे नीचे लाइन से आप लिखेंगी जातिवाचक या व्यक्तिवाचक संज्ञा में अंतर। उसमें डैश करके लिखेंगी व्यक्तिवाचक संज्ञा के शब्द किसी एक ही विशेष व्यक्ति या वस्तु के लिए प्रयोग में आते हैं, किंतु जातिवाचक संज्ञा के शब्द उस प्रकार की सभी वस्तुओं के लिए प्रयोग में आते हैं। जैसे बालक शब्द प्रत्येक बालक के लिए आता है, प्रत्येक बालक के लिए आता है, अतः बालक शब्द जातिवाचक संज्ञा है।
इतना लिखने की आवश्यकता नहीं है, आप इतना लिखेंगी जातिवाचक तथा व्यक्तिवाचक संज्ञा में अंतर लिख के डैश करके उसमें लिखेंगी व्यक्तिवाचक संज्ञा की के शब्द किसी एक ही विशेष व्यक्ति या वस्तु के लिए प्रयोग में आते हैं, किंतु जातिवाचक संज्ञा के शब्द उस प्रकार की सभी वस्तुओं के लिए प्रयोग में आते हैं। अब लिखेंगी नंबर तीन, भाववाचक संज्ञा। भाववाचक संज्ञा में डैश करके लिखेंगी जिस संज्ञा शब्द से किसी व्यक्ति या वस्तु के गुण दोष, अवस्था, स्वभाव आदि का बोध हो उसे भाववाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे साहस, बचपन, मिठास आदि। इतना हो गया संज्ञा की परिभाषा होगी, संज्ञा के भेद हो गए, भेद के बारे में आपको बता दिया। अब फिर दो लाइन छोड़ के नीचे से लिखेंगी आप सर्वनाम। सर्वनाम, फिर नीचे लाइन से सर्वनाम की परिभाषा लिख के डैश करेंगी। उसमें लिखेंगी जो शब्द संज्ञा शब्दों के स्थान पर बोले जाते हैं वे सर्वनाम कहलाते हैं। जैसे मैं, हम, तुम, कॉमा करते रहना, आप, वे, वह आदि। ठीक हो गया। अब लिखेंगी आप सर्वनाम के भेद, डैश करके लिखेंगी सर्वनाम के छह भेद हैं। नंबर एक, पुरुषवाचक सर्वनाम। पुरुषवाचक सर्वनाम लिख के डैश करके उसमें लिखेंगी जिससे किसी व्यक्ति का बोध हो वह पुरुषवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। जैसे मैं, तुम, वह आदि। पुरुषवाचक सर्वनाम में डैश करके लिखेंगे जिससे किसी व्यक्ति का बोध हो वह पुरुषवाचक संज्ञा कहलाते हैं। जैसे मैं, तुम, वह आदि। नंबर दो, निश्चयवाचक सर्वनाम। इसमें डैश करके लिखेंगी वह शब्द जिससे किसी वस्तु की निश्चितता का ज्ञान हो निश्चयवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। जैसे वह पुरुष था। आज इतना ही है। या इतना, इसको ध्यान से सुनकर अपनी उत्तर पुस्तिका में करेंगी। इससे आगे आप कल को कराया जाएगा।